सब्सक्राइब कीजी पीसी स्टडी को और दबाएज बेल आइकन को हमारी लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखनेक लिए तो अब इस वीडियो में हम स्वाल करेंगे एक्जरसाइज 5.2 का क्वेस्चन नमबर 9 और क्वेस्चन नमबर 10 तो यहां पर एक एपी है जिसका थर्द टर्म है 4 और 9 टर्म है माइनस 8 तो हमें बताना है कि इस एपी का कौन सा टर्म जीरो होंगा तो सबसे पहले तो हम यहां पर वही लेट कर लेंगे लेट A be the first term and D is the common difference of the AP A is AP का first term है और D is AP का common difference है तो इस AP की third term है 4 तो A3 equal होंगा A plus 2D के और third term हमें दी है 4 तो यहां जाएंगा equal to 4 A9 is equal to होंगा A plus 8D और इसके 9 term की value हमें दी गई है minus 8 तो by elimination method यहां पर भी हम इसे equation 1 और equation 2 लिख देंगे तो from equation 1 and equation 2 तो हम equation 1 में से equation 2 को subtract कर लेंगे तो equation 1 है A plus 2D is equal to 4 minus A plus 8D is equal to minus 8 तो यहां पर plus A और minus A कट हो जाएंगे 2D minus 8D आजाएंगा minus 6D और 4 minus minus 8 आजाएंगा plus 12 यहां पर यह minus minus plus हो जाएंगे तो यह आजाएंगा minus 6D is equal to 12 तो हम इस minus 6D को इस side में transfer कर देंगे तो यह आजाएंगा D is equal to 12 upon minus 6 तो यह आजाएंगा 6 बंजा 6 और 6 तूजा 12 तो D की value आजाएंगी minus 2 minus का sign as it is रहेंगा तो हम इस D की value को equation 1 में put कर देंगे तो equation 1 है a plus 2d is equal to 4 तो a plus 2 into d की value है minus 2 is equal to 4 तो a plus 2 into minus 2 आ जाएंगा minus 4 तो हम इस minus 4 को दुसरी वाली side में transfer कर देंगे तो यह minus 4 हो जाएंगा plus 4 तो a is equal to हो जाएंगा 4 plus 4 और 4 plus 4 हो जाएंगा 8 तो यहाँ पर a की value आ जाएंगी 8 तो अब यहाँ पर हमारे पास a की भी value है और d की भी value है तो हम यहाँ पर let कर देते हैं let the end term of ap is 0 इस ap की कोई end term है 0 यह हम let कर देंगे means assume कर देंगे और वोई end term वाला formula लगा देंगे a n is equal to a plus n minus 1 into d तो a है 8 plus n minus 1 as it is रहेंगा क्योंकि end की value हमें find करनी है और d है minus two तो इस 8 को हम इस side में transfer कर देंगे तो यह ओजाएंगा minus 8 और minus 2 को भी हम इस side में transfer कर देंगे तो यह divide में आ जाएंगा क्योंकि यह n minus 1 के साथ multiply में था इस equal to यह आ जाएंगा n minus 1 तो यह आ जाएंगा 2 ones are 2 और two forza eight और हैं पर यह माइनस और माइनस का साइन भी cut हो जाएंगा तो यह आ जाएंगा four is equal to n-one तो हम minus one को भी दूसरी वाली side में transfer कर देंगे तो यह हो जाएंगा plus one तो four plus one is equal to हो जाएंगा n और four plus one हो जाएंगा five is equal to n तो यहाँ पर इस ap की fifth term होंगी zero और हमें यही find करना था तो हमारा nine question भी यहाँ पर solve होता है अब हम इसका tenth question solve करेंगे तो tenth question है the 17th term of an ap exceeds its 10th term by seven find the common difference तो यहाँ पर एक ap की 17th term उसकी 10th term से 7 बड़ी है तो हमें यहाँ पर इस ap का common difference find करना है एक बार फिल से सुन लो इस ap के 17th वाली term इस ap के 10th वाले term से 7 बड़ी है तो सबसे पहले हम वह इलेट कर देंगे let a be the first term and d is the common difference a यहाँ पर first term है और d common difference तो इस step की question को कैसे solve करना है यहाँ पर हमें दिया है इस ap का 17th term means a 17 is equal to a 10 इस ap के 10th term से 7 बड़ा है तो हम a 10 में 7 add कर देंगे a 10 plus 7 और a 17 क्या होता है a 17 होता है a plus 16d is equal to a 10 होता है a plus 9d और plus 7 as it is आ जाएंगा तो यहाँ पर हम a plus 9d को इस side में transfer कर देंगे तो यह आ जाएंगा a minus a plus 16d minus 9d is equal to 7 तो हम a plus 9d को दूसरी वाली side में transfer कर देंगे तो यह आ जाएंगा a minus a plus 16d minus 9d is equal to 7 तो यहाँ पर plus a और minus a कट हो जाएंगा और 16d minus 9d आ जाएंगा 7d is equal to 7 तो 7 को हम दूसरी वाली side में transfer कर देंगे तो यह आ जाएंगा d is equal to 7 upon 7 तो यहाँ पर d is equal to हो जाएंगा 1 तो हमें यह ही find करना था हमें इस ap का common difference find करना था और d है हमारा common difference जो आ गया है 1 तो इस वीडियो में हमने exercise 5.2 का question number 9 और 10 solve किया इसके आगे के questions हम हमारी next वीडियो में continue करेंगे तो इस वीडियो में इतना ही यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजेगा और इस वीडियो को अपने सारे friends के साथ share करना मत भूलिएगा मिलते हैं next वीडियो में झाल झाल को अपटियो में झाल